हेलो हाय फ्रेंड्स, तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे पाकिस्तानी स्लीव की कटिंग और stitching. तो ये मैंने वुलन कुर्ती लिया है, कुर्ती के साथ रेडीमेड स्लीव मुझे मिली थी इस तरह से। पूरे में हैवी वर्क किया गया है, कश्मीरी कुर्ती थी मेरे पास, तो उसी की कटिंग और stitching मैं बताऊंगी बहुत ही सिंपल तरीके से। आप इसे कैसे दो मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। पाकिस्तानी स्लीव जो काफ़ी ट्रेंड में है अभी। तो चलिए देखते हैं इसकी कटिंग और stitching. तो ये देखिए इस तरह से ये मेरे पास स्लीव है, रेडीमेड स्लीव है ये, जो कुर्ती के साथ अटैच था, इतना ही फैब्रिक इसके साथ था। तो इसी फैब्रिक में मैं आपको कटिंग करके बताऊंगी। तो देखिए ये दो फैब्रिक है मेरे पास, दोनों स्लीव के लिए हैं और इसमें बहुत ही मोटा फैब्रिक था। तो पहले हम इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो ये बाईस इंच हमारा लेंथ था इसका और दस इंच इसकी चौड़ाई है, साढ़े दस इंच। नॉर्मली जो हम स्लीव लेते हैं उसके लिए आठ इंच चौड़ाई होना ज़रूरी होता है। तो ये बहुत ही मोटा फैब्रिक है, इसलिए मैं एक ही पे आपको कटिंग करके बताऊंगी। तो पहले मैं इसे उल्टा कर लूँगी, उल्टा करके इसे मैं अच्छे से सेट कर लूँगी। और जो हमारा नीचे का हिस्सा है, है वो फोल्ड हो चुका है। तो इस तरह से पहले हम इसको रख लेंगे। ये देखिए अच्छे से सेट करके पहले आपको इस तरह से रख लेना है। और अब हम इसकी चौड़ाई देख लेंगे। तो देखिए साढ़े दस इंच हो रही है, तो आधा इंच हम हाफ इंच इसको रख लेंगे सिलाई के लिए मार्जिन। ये देखिए, और ऊपर से हम साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगा लेंगे, जैसे हम नॉर्मल स्लीव के लगाते हैं उसी तरह से। उसके बाद यहाँ से लेकर के यहाँ तक अठारह इंच हो रहा है, तो नौ इंच पे हम बीच में मार्क कर लेंगे। और उसके बाद देखिए इस तरह से कर्व करके कर्व करके हमें निशान लगाना है। आप चाहें तो कर्व आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपके पास फैब्रिक है, जितना आप लूज स्लीव बनाना चाहते हैं। पाकिस्तानी स्लीव में स्लीव वैसे ही रहता है, बस जो हमारा नीचे का मोहरी होता है वो काफ़ी लूज होता है। तो अगर मेरे पास दस इंच फैब्रिक था तो मैंने दस इंच लिया है। अगर आप इससे भी ज़्यादा लूज पहनना चाहते हैं, फैब्रिक ज़्यादा है, तो आप इससे भी ज़्यादा लूज ले सकते हैं। तो देखिए उसके बाद हम मार्जिन के लिए एक एक इंच फैब्रिक रख लेंगे। और उसके बाद अब हम स्लीव का जैसे नॉर्मल स्लीव में निशान लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से निशान लगाना है। और जितना में भी आपके जो कुर्ती है उसमें अटैच हो सके स्लीव, तो उतना आप फैब्रिक को सिलाई में दबा सकते हैं। उसके बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
तो ये देखिए हमारी कटिंग हो चुकी है। आप इस स्लीव को कुर्ती में अटैच करके देख लें। जितना हमें कुर्ती के स्लीव के लिए चाहिए उतना हम फैब्रिक को दबा देंगे ऊपर से। नीचे तो हमें जितना खुला चाहिए उतना हम रख सकते हैं, लेकिन ऊपर हमें कुर्ती के हिसाब से फैब्रिक को दबाना है। तो एक अंदाजे से मैंने ऊपर का निशान मार्क कर लिया है, आप चाहें तो उसमें ज़्यादा और फैब्रिक को दबा दें। उसके बाद दूसरे फैब्रिक को भी हम इसी तरह से रख देंगे और उसे भी हम अच्छे से सेट कर लेंगे। और इसी तरीके से हम दूसरे फैब्रिक की भी कटिंग कर लेंगे, दूसरी स्लीव की भी हम इसी तरह से कटिंग करेंगे। बहुत ही जल्द बन के तैयार हो जाएगा और काफ़ी ट्रेंड में है अभी पाकिस्तानी स्लीव, तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। उसके बाद मैं आपको सिलाई लगा के भी दिखाती हूँ। ऊपर से आप जितना आपकी कुर्ती का लिए ज़रूरत है उतना दबा लें, नीचे से आप चाहें जितना खुला रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। मेरे पास फैब्रिक कम था क्योंकि ये कुर्ती के साथ अटैच स्लीव जो आता है वही था, तो मैंने इतना ही लिया है, दस इंच लिया है। आप चाहें तो इसे बारह चौदह भी ले सकते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग जितना खुला रखना चाहते हैं उस हिसाब से रख लें। तो देखिए कुछ इस तरह से ये स्लीव तैयार हो के आया है। तो इसी तरह से तैयार हो गया है। ऊपर से आप अपने स्लीव में जो आपका कुर्ती है उसमें अटैच करके देख ले, कम ज़्यादा है तो वो अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इस तरह से ये स्लीव तैयार हो गया है। मिनटों में बन जाने वाला स्लीव है ये और बहुत आसान तरीका है। कर्व आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आपको जितना टाइट पहनना है उसके हिसाब से आप बीच का कर्व दे सकते हैं और नीचे का भी जो खुला हुआ पार्ट है वो आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। आपको ज़्यादा खुला चाहिए तो ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन इसकी कटिंग बिल्कुल इसी तरह से होती है। तो I hope ये video आपको अच्छी लगी हो। video अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe. Thanks for watching.